नमस्कार, आप ये तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के करनाल से। करनाल के बाजार की ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां तमाम पुलिस फोर्स करनाल की, करनाल रेंज के IG Satyendra Kumar Gupta, SP Gangaram Punia और तमाम पुलिस फोर्स जो है वो सड़कों पर उतरी। और आप देख सकते हैं कि फुट पेट्रोलिंग जो पैदल गश्त है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार अगर बात की जाए तो मामले जो हैं वो सामने आते हैं, जिसके चलते पुलिस ने एक बड़ा कदम उठाया है, सराहनीय कदम इसे कह सकते हैं। किस तरीके से जो पुलिस फोर्स है, तमाम पुलिस फोर्स जो है बीच में, लोगों के बीच में पहुंच रही है। और किस तरीके से जो है आप देख सकते हैं कि जो करनाल रेंज के IG हैं और SP Gangaram Punia समेत तमाम पुलिस अफसर और देख सकते हैं कि मौके पर SHO भी हैं, जो नज़दीकी थाने के SHO हैं वो सभी मौके पर हैं। किस तरीके से करनाल के स्कूटर मार्केट इलाका ये लगता है, जहां से आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं। इस तरीके से आगे बढ़ते हुए पैदल गश्त करते हुए पुलिस फोर्स जो है आपको नजर आ जाएगी। कल रात की ही बात बता दें कि कल रात एक बड़ा मामला करनाल में सामने आया, जहां लड़कों के दो गुटों में आपस में जो है तलवारें चल जाती हैं, जिसमें कई लोग घायल हो जाते हैं, जिसके चलते आप देख सकते हैं कि ऐसी और भी बहुत सी घटनाएं जो हैं वो लगातार सामने आ रही हैं, जिसके चलते पुलिस ने एक बड़ा कदम उठाया और करनाल की जनता के बीच में पहुंच रहे हैं। आप देख सकते हैं कि हर जगह पहुंचते हुए नजर आ रहे हैं। करनाल स्कूटर मार्केट में फिलहाल जो है पहुंच चुके हैं और इस तरीके से ये जो गश्त है वो आने वाले दिनों में भी देखी जा सकती है। जो कहना है करनाल SP Gangaram Punia भी मौके पर आप देख सकते हैं और करनाल रेंज के IG हैं सत्येंद्र कुमार गुप्ता, वो मौके पर हैं। और एक बार हम उनसे बातचीत करने की भी कोशिश करेंगे कि उनका क्या कुछ कहना है, क्या वो कहना चाहेंगे, क्योंकि जिस तरीके से आज करनाल पुलिस सड़कों पर उतरी है, तमाम करनाल के आला अफसर हैं, आप देख सकते हैं कि सड़कों पर उतरकर लोगों के बीच में जो है वो गुजर रहे हैं और किस तरीके से जो है इसका क्या कुछ मोटिव रहना है, क्या कुछ लोग जो है इससे जागरूक होंगे, क्योंकि लगातार जो है ये कहीं ना कहीं ये भी कहा जा रहा है कि इससे पुलिस और लोगों के बीच के जो संबंध है उसमें मजबूती हो सकती है। जी हाँ, उसमें ज़रूर मजबूती हो सकती है। और आप देख सकते हैं, एक बार हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ जो IG हैं, करनाल रेंज IG है सत्येंद्र कुमार गुप्ता, उनका कहना है।
ये बेसिकली गश्त, जैसे मैंने भी पहले भी बताया था, इस गश्त का माध्यम ये है कि एक पुलिस की विजिबिलिटी है, उसका एक इम्पैक्ट आए, लोगों को जो है पुलिस की प्रेजेंस जो है दिखाई दे, लोगों में एक सुरक्षा का माहौल हो। और खासतौर पे कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पे कई बार गाड़ी नहीं जा पाती, तंग एरियाज होते हैं, तंग गलियाँ होती हैं, ऐसे एरिया को भी इसमें चिन्हित किया गया है ताकि वहाँ पे भी जो है पुलिस की प्रेजेंस दिखाई दे और जो है एक इम्पैक्ट आए, जो है लोगों में सुरक्षा का माहौल बने।
सर, महाशिवरात्रि का पर्व आ रहा है, उसको लेकर भी निरीक्षण मार्केट का किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, इसका लेके जैसे ड्यूटीज़ लगाई गई है जहाँ जहाँ जो है शिव मंदिर है, इवन जो है मार्केट एरियाज़ में भी जो है पुलिस की जो है ड्यूटीज़ जो है बंदोबस्त जो है लगाए गए हैं ताकि जो एक जो है सुरक्षित माहौल में जो है त्यौहार को संपन्न किया जा सके।
तो देख सकते हैं एक बार।
तो आप देख सकते हैं कि स्कूटर मार्केट से होते हुए करनाल के तमाम पुलिस अफसर आप देख सकते हैं कि बस स्टैंड की तरफ आगे बढ़ते हुए करनाल पुलिस करनाल रेंज के IG हैं सत्येंद्र कुमार गुप्ता और SP हैं गंगाराम पुनिया। सभी जो पुलिस अफसर हैं वो आप देख सकते हैं कि करनाल बस स्टैंड की तरफ आगे बढ़ते हुए और इस तरीके से लोगों के साथ कहीं ना कहीं कनेक्ट करने, लोगों के साथ जो है जुड़ने की कोशिश की जा रही है और एक सराहनीय कदम भी इसको आप कह सकते हैं। डरने की जरूरत बिल्कुल नहीं है कि तमाम जो पुलिस फोर्स है करनाल की वो आखिर सड़कों पर क्यों है, तो सिर्फ एक जो है पैदल गश्त किया जा रहा है करनाल शहर के बीचों बीच, जहां पर ज़्यादातर लोग रहते हैं, ज़्यादा लोगों की भीड़ रहती है। जैसे कि करनाल मार्केट था, करनाल की कुंजपुरा मार्केट से होते हुए, करनाल की स्कूटर मार्केट से होते हुए करनाल बस स्टैंड की तरफ आगे बढ़ते हुए, जहां पर देखा जाता है कि अक्सर भीड़ रहती है, लोगों की मौजूदगी रहती है, तो जिस ताकि जो लोग हैं वो भी पुलिस की तरफ जो है उनका कहीं ना कहीं ध्यान बढ़े कि पुलिस मौजूद है।
और आगे की तरफ
आप देख सकते हैं कि बढ़ते हुए करनाल के अंबेडकर चौक पर जो है ये पैदल गश्त पहुंच चुकी है। तमाम पुलिस फोर्स के साथ IG SP जो है करनाल की सड़कों पर उतरे हैं ताकि करनाल के लोगों को कहीं ना कहीं उनकी मौजूदगी का एहसास हो, किस तरीके से जो वारदातें हैं वो बढ़ रही हैं। और इसीलिए कहीं ना कहीं एक बार जो है इस तरीके का कदम उठाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी था ताकि जो लोग हैं वो जुड़ सकें, वो समझ सकें। और किस तरीके से आप देख सकते हैं कि पैदल गश्त करते हुए करनाल के सिविल लाइन थाना के नज़दीक जो है पहुंच चुके हैं। एक बार SP Gangaram Punia से भी बातचीत करने की कोशिश करेंगे कि उनका क्या कुछ कहना है, क्योंकि लगातार अगर बात की जाए तो करनाल में चाहे चोरी की वारदात हो, चाहे और कोई बड़ी वारदात हो, चाहे आप जिस तरीके से देखा जा रहा है कि चोरी की वारदात के साथ साथ लूटपाट की वारदातें सामने आती हैं और सबसे ज़्यादा बाइक चोरी की और उसके बाद लोगों में जो पुलिस का डर खत्म हो रहा है, वो सबसे बड़ी बात है कि सरेआम करनाल कोर्ट के सामने तलवारें जो हैं वो चल जाती हैं। कल रात करनाल कोर्ट के सामने तलवारें चली। एक बार SP Gangaram Punia से बातचीत करने की कोशिश करेंगे।
पुलिसिंग थी उसमें पैदल गश्त का एक अहम वो मुख्य एक तत्व होता था, तो उसी को जारी रखने के लिए और साथ ही पैदल गश्त से एक तो आदमी जो भी पुलिस वाला है उनका जो भी लोग वहाँ होते हैं, दुकानदार है या व्यापारिक प्रतिष्ठान है, उनके जो लोग हैं बाकी लोगों से भी या ऑटो वाले रिक्शा वाले उनसे भी बात हो सकती है, उनका कोई इश्यूज़ हो उनको भी समाधान किया जा सकता है। साथ ही जहाँ अपराध होने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है, स्नैचिंग या लूट इस प्रकार की, तो उन जगहों को चिन्हित करके वहाँ पर हम पैदल गश्त पे जोर दे रहे हैं ताकि वहाँ पुलिस की प्रेजेंस भी रहे और अपराध जो करने की जो इच्छा रखने वाले लोग हैं उनको मौका भी ना मिले।
सर, लोग कहते हैं कि करनाल पुलिस चलानिंग पर भी बड़ा जोर देती है, उससे भी लोगों को काफ़ी परेशानी होती है, लेकिन लोग फिर भी जागरूक नहीं होते, हेलमेट या डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं करते।
देखिए, सुव्यवस्थित रूप से ट्रैफिक चलाना जिला पुलिस की जिम्मेवारी है। मोटर व्हीकल एक्ट का इन्फोर्समेंट करवाना वो भी जिला पुलिस की एक मुख्य ड्यूटी है। हमारा मुख्य जो है वो हमारा उद्देश्य ये है कि जी लोगों की सड़कों पे जान ना जाए, तो इसके लिए जो भी कदम उठाए जा सकते हैं कानून के दायरे में रहते हुए वो कदम उठा रहे हैं। और चालान उसी में ही एक उसका तत्व है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए, लेकिन हमारा ये कोई राजस्व कमाना हमारा उद्देश्य नहीं कभी रहा है। हमारा उद्देश्य ये रहा कि सड़क दुर्घटनाओं में कैसे कमी लाई जाए। साथ ही हमने अब जो चालानिंग है वो खासतौर पे शहर के बाहर जो NH है, स्टेट हाईवे है, वहाँ पर जो ओवर स्पीडिंग है या रॉन्ग साइड ड्राइविंग है उस पर हम ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो सड़क दुर्घटनाएँ होती है और जो फैटल एक्सीडेंट्स होते हैं वो एक्चुअल में नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे पे हो रहे हैं।
सर, कल रात को सुपर मॉल और जिला सचिवालय के सामने जो तलवारें चली हैं, पहचान हो गई उन लोगों की, कौन लोग थे?
आरोपी की पहचान भी हो गई है और कुछ लोगों से हम पूछताछ भी कर रहे हैं और इस मामले में जितने भी इन्वॉल्व होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। FIR already 307 IPC के तहत दर्ज की जा चुकी है।
सर, एक आज क्योंकि जो निरीक्षण था पहले से बताया हुआ था, बस स्टैंड बिल्कुल क्लीन था, जबकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा ट्रैफिक होता है। अगर ऐसा औचक निरीक्षण हो तो कर्मचारियों पे, चौकी इंचार्ज पे, SHO पे दबाव रहता है कि SP साहब कभी भी आ सकते हैं। इस तरह से भी क्या कोई निरीक्षण हो सकता है आगे चलकर?
देखिए, वैसे औचक निरीक्षण होते रहते हैं और औचक निरीक्षण का मुख्य उद्देश्य ये होता है कि आपने जो व्यवस्थाएं ऑलरेडी आपके दिमाग में है कि इनको हमने इंप्लीमेंट किया है, वो एक्चुअल में ग्राउंड पे इंप्लीमेंट हो रही है कि नहीं हो रही है, वो निरीक्षण भी करते रहते हैं। लेकिन bus stand, old bus stand के सामने ट्रैफिक की एक समस्या लगातार रही है, इसको कैसे ठीक किया जा सकता है, इस बारे में भी हम कार्रवाई करेंगे।
सर, बस स्टैंड के पीछे लड़कियों से छेड़छाड़ होती है, लड़कियां नौकरी करके शाम को 6 बजे 7 बजे आते हैं, लड़के उनके पीछे पड़ जाते हैं।
देखिए, एक विषय आपके माध्यम से भी मेरे संज्ञान में आया था, उसमें भी हम कार्रवाई कर रहे हैं और छेड़खानी की घटनाओं को हम बड़ी गंभीरता से लेते हैं। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए जहाँ जहाँ हमें जो खासतौर पे स्कूल्स, कॉलेजेज या ट्यूशन पढ़ने वाले या कोचिंग में पढ़ने वाली बच्चियाँ वो आराम से आ जा सके, ये हम सुनिश्चित करेंगे।
शुक्रिया। तो आप देख सकते हैं एक मैसेज इस समय करनाल के SP
लोगों को सर कोई मैसेज लास्ट में आपका,
देखिए,
द्वारा मीडिया देते हुए
कोई लोगों के लिए मैसेज?
लोगों को तो यही मेरी तरफ से संदेश है कि जिला पुलिस हमेशा उन लोगों की सेवा, सुरक्षा और सहयोग के लिए खड़ी है।
नजर आ रहे हैं।
लोगों को जब भी पुलिस की आवश्यकता पड़े, पुलिस वहाँ पर मौके पर पहुँचेगी और जो भी कार्रवाई बनती है वो करेगी।
एक सर प्रेसिडेंट कलर मिला है, करनाल के लोग काफ़ी ट्वीट कर रहे हैं, उसको लेकर खुश हैं काफ़ी लोगों से कुछ कहना चाहेंगे sir?
देखिए, हम सभी लोगों के लिए सम्मान की बात है, न केवल पुलिस के लिए बल्कि सभी हरियाणा वासियों के लिए बड़ी सम्मान की बात है। और करनाल जो जिला पुलिस भी इसका मनोबल बढ़ेगा और बेहतर ढंग से लोगों की सेवा कर पाएगी।
Thank you sir, thank you very much.